हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका studyservice में। सभी को वेरी गुड मॉर्निंग और उम्मीद करती हूँ कि आप सबकी प्रेपरेशन बहुत अच्छे अच्छे से चल रही होगी और आपका संडे को एग्जाम भी है, तो एग्जाम होने के बाद जो है एग्जाम आप जो है मुझे जरूर अपना पोस्ट करेंगे। Seven five nine one zero four six six double zero पे जो है आप ऑफिशियल नंबर पे जो है मुझे अपना पेपर जो है सेंड करेंगे ताकि मुझे पता चल सके किस टाइप के क्वेश्चंस आए थे। चलिए, तो आज का जो है हमारा, आज हम डिस्कस करेंगे अपना बीएड पोर्शन से रिलेटेड मॉक टेस्ट सेकंड है हमारा और आप सबकी डिमांड पे ही जो है मैं मॉक टेस्ट को लेकर के आई हूँ। चलिए फटाफट से देरी ना करते हुए जो अपना मॉक टेस्ट को जो है रिवाइज करते हैं। और अगर आपने नाइन्टी नाइन रुपीज वाली अभी तक जो है टेस्ट सीरीज नहीं परचेज की है तो आप उसे कर सकते हैं। साथ ही साथ में पॉलिटिकल साइंस वालों की भी डेट आ चुकी है तो वो भी अपनी जो है ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर के जो है अपने पेपर की जो है डेट को चेक कर लें, जिनका भी पीजीटी पॉलिटिकल साइंस है। चलिए क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास first question, which of the following is not a reason for teacher to use TLM यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल। तो शिक्षकों के द्वारा शिक्षण अधिगम सामग्री का उपयोग करने का निम्नलिखित में से कौन सा कारण नहीं है? तो यहाँ पे नहीं पूछा गया है, नॉट बोला गया है। Number one, to motivate learner, शिक्षार्थियों को प्रेरित करना, तो ये तो कहीं ना कहीं यूज करने के लिए है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। सेकंड है टू फैसिलिटेट होलिस्टिक लर्निंग, तो समग्र शिक्षा की सुविधा प्रदान करने के लिए, तो ये भी जो है यहाँ पे ये बिल्कुल राइट आंसर है, यानी कि right answer in the sense कि ऐसा होता है जब हम टीएलएम को यूज करते हैं तो हम कहीं ना कहीं मोटिवेट करते हैं स्टूडेंट को, होलिस्टिक लर्निंग पे डिपेंडमेंट करते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया जो नहीं है, है ना, तो ये भी टीएलएम का फायदे हैं, तो ये भी नहीं होगा। To help in longer retention to information, सूचना को लंबे समय तक बनाए रखने के लिए जो है यूज करते हैं टीएलएम को, तो इसका मतलब ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पे to discourage the student from reading different books, yes, विद्यार्थियों को विभिन्न पुस्तकों को पढ़ाने के लिए हतोत्साहित करना, तो कहीं ना कहीं जब हम टीएलएम का यूज करते हैं तो हम ये नहीं करते हैं, है ना। तो इसका मतलब यहाँ पे पूछा गया था कि जब टीचर जो है टीएलएम का यूज करता तो कौन सी चीज नहीं करती, किस कारण नहीं जो है नहीं, किस चीज का प्रयोग नहीं किया जाता। तो इसका मतलब यहाँ पे विद्यार्थियों को पुस्तकों को पढ़ने के लिए हतोत्साहित नहीं किया जाता। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What should be the most important consider, uh, considerations when choosing a children literature for your student? अपने विद्यार्थियों के लिए बाल साहित्य चुनते समय सबसे महत्वपूर्ण विचार क्या होना चाहिए। जब आप जो है अपने स्टूडेंट्स के लिए बाल साहित्य को चुन रहे हैं, है ना, लिटरेचर, चिल्ड्रन लिटरेचर को जो है अगर आप अडॉप्ट कर रहे हैं तो आप क्या ध्यान रखेंगे। Number one simple language, second popularity of the writer और आप द जो है आपकी जो है पोइम है, यानी कि कवि की जो आपकी लोकप्रियता है, पोइट लिखेंगे यहाँ पे, पोइट की जो लोकप्रियता है उसको ध्यान में रखेंगे। Number third children lives the interest, बच्चों के जो है इंटरेस्ट को आप ध्यान में रखेंगे। Fourth literature should be based on Indian culture, तो आप जो है किस चीज का ध्यान रखेंगे, तो यहाँ पे हम बच्चों के इंटरेस्ट का ध्यान रखेंगे। अगर मान लो मुझे आपको कुछ पढ़ाना है तो मैं आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ही पढ़ाऊँगी ना, जो आपके लिए बेनिफिट हो। ऐसा तो नहीं मान लो आपको बीएड का पोर्शन आना और मैं आपको डांस की क्लासेस दिलवाना शुरू कर दूँ, है ना, या म्यूजिक का पढ़ाना शुरू कर दूँ, तो ऐसा नहीं होगा। अकॉर्डिंग टू योर इंटरेस्ट ही चीजें पढ़ाई जानी चाहिए। तो option number third is your right answer. और अगर आप कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश पीजीटी की तैयारी तो पॉलिटिकल साइंस की भी आपको जो है मॉक टेस्ट मिलने शुरू हो जाएँगे। आज से ही आपको जो है मॉक टेस्ट इसका मिलना शुरू हो जाएगा। आप मेरे साथ जो है इसके मॉक टेस्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which is true regarding teaching aids. Number one, teaching aids are useful in understanding the different concept and abstract ideas. तो आपने बताना है शिक्षण सहायक सामग्री के संबंध में कौन सा सत्य है। Number one, teaching aids are useful in understanding the difficult concept and abstract ideas, यानी कि कठिन अवधारणाओं और अमूर्त विचारों को समझने में शिक्षण सहायक सामग्री उपयोगी होती है। फिर है नेक्स्ट हमारे पास teaching aids provide representations to the student which develops interest in the subject, यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री छात्रों को मनोरंजन प्रदान करती है जिससे विषय में रुचि विकसित होती है। थर्ड है teaching aids are helpful in motivating the student to learn, शिक्षण सहायक सामग्री विद्यार्थियों को सीखने के लिए प्रेरित करने में सहायक होती है। नंबर फोर्थ था all of the given option, दिए गए सभी ऑप्शन। तो यहाँ पे जो है राइट आंसर पे जो है आप बताएँगे मुझे कमेंट करके भी, और यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो वो सही हो जाएगा कि शिक्षण सहायक सामग्री छात्रों को मनोरंजन प्रदान करती है जिससे विषय में रुचि विकसित होती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ी स्टेटमेंट जो है बड़ी है, ऐसे भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। Using realia, realia in the language class means bring, तो यहाँ पे भाषा कक्षा में रियलिया का प्रयोग करने का अर्थ है नंबर वन, तो यहाँ पे real life situations to communicate, यानी कि वास्तविक जीवन स्थितियों से संवाद करना। Second real object as teaching aids, यानी कि शिक्षण सहायक सामग्री के रूप में वास्तविक वस्तुएँ।
थर्ड है realistic objective and target of the learner तो विद्यार्थियों के लिए यथार्थवादी उद्देश्य का लक्ष्य, यथार्थवादी मतलब बिल्कुल प्रैक्टिकल अप्रोच अपनाना। और फोर्थ है हमारे पास real level of child's learning to the knowledge of parents माता पिता के ज्ञान के लिए बच्चों की शिक्षा का वास्तविक स्तर। तो यहाँ पे आप खुद बताएँगे मुझे यहाँ पे कमेंट करके कि क्या सही आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है real object as teaching aids जो है वो आपका सही आंसर होगा। चलिए तो आई होप कि आपको सभी को क्वेश्चंस अच्छे लग रहे होंगे। थोड़ा सा स्टेटमेंट ज़्यादा बड़ी है इन क्वेश्चंस की बट ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट है which among the following not true आपने बताना इनमें से ये जो स्टेटमेंट दे रखी है, इनमें से कौन सी सही नहीं है। Number one a good text for language class is a culturally overloaded यानी कि भाषा वर्ग के लिए अच्छा पाठ, सांस्कृतिक रूप से अतिभारित होता है। Second a good textual content should have appropriate vocabulary तो इसमें जो एक अच्छी शब्दावली होनी चाहिए। Third a good text for language class has relevance for interest for learner तो यहाँ पे जो है इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो है लर्नर यानी कि सीखने वाले के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। Number fourth a good text is that which has the right length एक अच्छा पाठ वे है जिसकी लंबाई सही हो। तो बताइए इसका क्या राइट आंसर होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बाकी ये जो जितने भी थे, ये सारे ही सही थे। इनमें से जो नहीं है नॉट ट्रू पूछा गया था तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। In which of the following is the role of the learner is that of an development learner? निम्नलिखित में से किसमें शिक्षार्थी की भूमिका एक स्वतंत्र शिक्षार्थी की होती है? Number one building as a learning aid second teaching learning material third है इंटीग्रेटेड मटेरियल और फोर्थ है टीचिंग एड तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे building as a learning aid होगा। शिक्षक, शिक्षण सहायता के रूप में निर्माण होगा। तो ऑप्शन नंबर वन जो वो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, जितने भी टेस्ट आपको दिख रहे हैं तो इनमें से जो है अगर तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ Online coaching अकेडमी में तैयारी कर सकते हैं। और चाहे आप टीजीटी कमीशन की तैयारी कर रहे हो, क्योंकि पीजीटी जैसे ही कंप्लीट हो जाते हैं, इनके ये टीजीटी निकाल देंगे, ठीक है? तो अपनी तैयारी जो है आप बिल्कुल जो है खुद को तैयार रखिए कि कभी भी कुछ भी पेपर आ सकता है। तो आप ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं हमारे। नेक्स्ट है there are teaching aids which are centered around certain skill such as regarding listening and pronunciations etc.
Such teaching aids are called as ऐसे शिक्षण सहायक उपकरण हैं जो पढ़ने, सुनने, उच्चारण आदि जैसे कौशलों पर केंद्रित होते हैं। ऐसे शिक्षण सहायक उपकरण कहलाते हैं। Number one skill based teaching aids second audio lingua lingual teaching aids फिर है general knowledge teaching aids fourth है साइंटिफिक टीचिंग एड्स तो आप खुद बताइए कि इसमें क्या हो सकता है, कौन से जो है आपके सुनने, पढ़ने और उच्चारण के लिए जो है कौशलों, कौशल जो है वो केंद्रित होते हैं। किस पे? सुनने और बोलने। तो audio lingual teaching aids option number second जो है वो आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर जो है वो हो जाएगा। तो आई होप कि आप सभी जो है मेरी क्लास को देखते होंगे और जो भी क्लास को देख रहा है क्लास को ज़रूर लाइक करें और आप जो है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एज अ लैंग्वेज टीचर अगर आप भाषा के अध्यापक हैं we should try to turn our students into successful dictionary user तो आप जो है अपने स्टूडेंट्स को एक अच्छे यानी सफल शब्दकोश उपयोगकर्ता बनने का प्रयास करेंगे। मतलब एक अच्छा जो है लैंग्वेज वो बोल सके, इस तरह का आप कोशिश करेंगे। Which one of the following not the correct आपने बताना इनमें से कौन सा सही नहीं है। To way to promote the use of dictionary तो यहाँ पे इनमें से कौन सा जो है सही नहीं है। Number one finding the part of speech तो ये तो सही है, भाषण में भागों को ढूंढना आपको आना चाहिए बच्चों को, है ना? Choosing the meaning that relevant in context ये भी बिल्कुल सही है कि मतलब को सही से चुन सके। How to the word spelled तो ये भी आपको पता है कि कैसे लिखना है स्पेलिंग क्या होनी चाहिए। फिर है reaching the teacher for every new word तो ये जो है ये यहाँ पे नहीं होगा। ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पे नॉट करेक्ट है तो इसका मतलब यहाँ पे सही आंसर क्या है आपका option number four. Next question देखते हैं library is a place where तो पुस्तकालय एक ऐसी जगह है जहाँ पर अनेक पुस्तकें रखी हुई हैं, बहुत सारे खिलौने रखे हुए हैं, बहुत सारे कपड़े रखे हुए उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या होता है मैनी बुक्स आर केप्ट तो यहाँ पे क्या होती है, बहुत सारी किताबें आपको देखने को मिल जाती है लाइब्रेरी में। ठीक है next question Which of the following is not a way that narratives can be helpful in a social sciences? तो यहाँ पे सोशल साइंस की क्लास की अगर हम बात करें encourage student to develop the empathy for other second है encourage student the questions dominant narratives perspectives third है encourage student to think critically about complex social issues fourth है encourage student to memorize fact and dates तो आप क्या कोशिश करेंगे? आपको पता है कि आप क्या क्या करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या बताना नोट बताना है है ना? कि जो आप नहीं करेंगे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? फटाफट से ये आपके लिए कमेंट के लिए छोड़ा है मैंने। आप मुझे कमेंट करके इसका आंसर बताएँगे ताकि मुझे पता चल सके कौन कौन से स्टूडेंट ने जो है क्लास को अच्छे से लगाया है। तो ये आपके लिए है, ठीक है? ये आपके लिए है। तो आई होप कि आपने जो है आज के क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व किया होगा। क्वेश्चन चाहे कम हो but question is very important है। बड़ी बड़ी स्टेटमेंट वाले भी आ सकते हैं। आपको पढ़ने की फटाफट से आदत डालनी होगी क्योंकि आपको पता है कि एक तो टाइम बहुत कम होता है एग्ज़ाम में और वैसे ही टाइम कम लगता है जब एग्ज़ाम होते हैं। तो आपने जो है क्वेश्चन को अच्छे से दो बार पढ़ना है, हिंदी में भी पढ़ना है, इंग्लिश में भी पढ़ना है, दोनों ही लैंग्वेज में पढ़ना है और इस क्वेश्चन का कमेंट जो है आपने कमेंट सेक्शन में करना है। जैसे ही आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, आप मुझे जो है क्वेश्चन पेपर को जो है सेंड करेंगे seven five nine one zero four six six double zero. इस नंबर पे जो है आप सेंड करेंगे क्वेश्चन पेपर को। चलिए thank you so much I hope आपने जो है क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व किया होगा और डेली इसी तरह से जो है मेरे साथ आप सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस को। और सात तारीख को जैसे ही पेपर हो जाता है, यानी कि संडे को जब पेपर हो जाएगा तो आप मुझे जरूर पेपर सेंड करें ताकि आने वाले जो सेशंस हैं पेपर के उनमें हेल्प की जा सके सभी की। थैंक यू सो मच मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में शाम को।